Let's start. सबसे पहले हम रिसिप्ट्स एंड पेमेंट अकाउंट बनाते समय उसकी हेडिंग लिखते हैं। देखिए heading receipts and payment account of organisation का या क्लब का नाम, क्या नाम है क्लब का? चेतना क्लब। ईयर एंडिंग की डेट दे रखी है हमें for the year ending thirty first December two thousand sixteen. Receipts, then amount, payment and amount. ठीक है, सबसे पहले जो हम लिखेंगे वह हमारा कैश बैलेंस लिखेंगे, because of receipts and payment account prepared with the help of cash book, इसलिए हमने इसका कैश का बैलेंस जो वहाँ का ईयर एंड था वो हमने इसमें लिया है। कितना दे रखा है आपको कैश बैलेंस? फाइव थाउजेंड रुपीज़ का, तो हमने फाइव थाउजेंड रुपीज़ लिख दिया। सेकेंड पॉइंट देखिए, मेंबरशिप फीस। मेंबरशिप फीस क्या है? क्लब को रिसीव्ड होगी तो आपने लिख दिया मेंबरशिप फीस रिसिप्ट साइड। ठीक है, टोटल कितने मेंबर्स थे आपके? थ्री हंड्रेड मेंबर्स, जिसमें से पेमेंट कितनों ने नहीं किया था? ट्वेंटी फाइव ने नहीं किया था। और एडवांस कितनों ने कर दिया था? फाइव मेंबर्स ने एडवांस पेमेंट कर दिया था। तो टोटल कितने मेंबर्स हो गए आपके? टू एट्टी। और पर मेंबर फी कितनी थी आपकी? फिफ्टीन। तो इंटू करेंगे तो टोटल कितनी फीस आ जाएगी आपकी? फोर थाउजेंड टू हंड्रेड। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट था आपका सैलरी। तो सैलरी क्या है? अगर आपका क्लब है तो आप कहीं ना कहीं वर्कर्स एम्प्लॉयज़ रखते हैं और उन्हें पर मंथ सैलरी पेड कर दें। तो पेड करते हैं मीन्स पेमेंट करते हैं, पेमेंट करते हैं मीन्स कौन सी साइड आएगा आपके? Credit side by salary. Salary में क्या दिया था? थ्री हंड्रेड सैलरी आपकी पर मंथ, जो आपने नवंबर टू थाउजेंड सिक्सटीन तक की पेड करी, जबकि हम अकाउंट कब बना रहे हैं? दिसंबर, मीन्स दिसंबर की पेड नहीं की है, वन मंथ की ड्यू है, आपने पेड नहीं करी। आपने कितने की पेड की है? ग्यारह महीने की, तो इसका इंटू इसमें कर देंगे तो टोटल एक्चुअल पेमेंट कितने किया आपने? थर्टी थ्री हंड्रेड। ठीक है, रेंट देख लीजिए आप, रेंट आपको कितना दे रखा है? वन फिफ्टी पर मंथ, जो आप कहाँ तक का पेड कर चुके हैं? जून टू थाउजेंड सेवनटीन तक का। मीन्स हम अकाउंट कब बना रहे हैं? थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड सिक्सटीन, तो पूरे बारह महीनों का तो पेड कर दिया और हमने एडवांस पेड कर दिया जून टू थाउजेंड सेवनटीन तक का। तो बारह और छः जून कितने हो गए? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, छः महीने, तो बारह और छः कितने हो गए? अट्ठारह। तो टोटल कितना पेमेंट कर दिया आपने, इंटू करेंगे हम ट्वेंटी सेवन हंड्रेड। उसके बाद आप देखिए, an advance of rupees one thousand was given for furniture. आपने फर्नीचर के कितने एडवांस में दिए, वन थाउजेंड। अब रिसिप्ट्स और पेमेंट अकाउंट की कंडीशन ही क्या है कि हम जो एक्चुअल पेमेंट करते हैं वो हम किस में लिखते हैं, रिसिप्ट्स और पेमेंट में। अब भले ही उसमें से आपको वन फिफ्टी रुपीज़ का फर्नीचर आ गया हो, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, बट आपने एक्चुअल कितना पेमेंट कर दिया है, वन थाउजेंड का। तो एक्चुअल जो पेमेंट करेंगे वही आपका अकाउंट में एंटर होगा। तो यहाँ पे हमने लिख दिया वन थाउजेंड रुपीज़। फिर नेक्स्ट है आपका sundry expenses. Sundry expenses incurred कितने हुए, वन थाउजेंड के, but out of which one fifty are to be paid. One thousand के आपने वर्ष में किए हैं, बट उसमें से वन फिफ्टी रुपीज़ देना बाकी है। उसमें से वन फिफ्टी रुपीज़ देना बाकी है, मतलब ये तो एडजस्टमेंट हो गया और एडजस्टमेंट की एंट्री तो इसमें होती नहीं है। और दूसरी बात कि रिसिप्ट्स और पेमेंट अकाउंट में हम सिर्फ और सिर्फ कौन से पेमेंट लिखते हैं, एक्चुअल पेमेंट, मीन्स जो आपने वास्तविकता में भुगतान किए हैं। तो एक हज़ार तो हुए थे आपके, बट उसमें से आपने डेढ़ सौ रुपये पेड नहीं किए, वन फिफ्टी नहीं किए, तो एक्चुअल कितना पेमेंट करा आपने, एट फिफ्टी का। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन कंप्लीट। अब हम इसका टोटल लगा देंगे। Access side debit zero zero two nine, as it is write down in credit side nine two double zero. अब ये जो बैलेंस आएगा वो हमारा कौन सा बैलेंस हो गया, बाय बैलेंस कैरिड डाउन। ठीक है, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट का हमारा क्लोजिंग बैलेंस हो गया, क्लोजिंग कैश बैलेंस हो गया। क्लियर। अब क्या तरीका है आपका आंसर फाइंड आउट करने का, इन सबको प्लस कर दीजिए और इसमें से माइनस कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, और मैं एक और बता रही हूँ आपको, इसका आंसर क्या आ जाएगा, इन सबको ऐड करेंगे आप, इसमें से माइनस करेंगे तो आपका आंसर आएगा वन थ्री फाइव ज़ीरो। ठीक है, अब एक और ट्रिक बता देती हूँ मैं आपको। ये सब ज़ीरो की लाइन दे रखी है, ज़ीरो में कितना प्लस करोगे कि ज़ीरो आ जाए, ज़ीरो, तो ये ज़ीरो में हमने ज़ीरो प्लस कर दिया, ज़ीरो आ गया। फिर सेकंड देखो, फाइव दे रखा है, फाइव में आप कितना प्लस करोगे कि टेन आ जाए, तो फाइव में हम फाइव प्लस करेंगे तो टेन आ गया। ठीक है, carry one, seven three ten और one eleven, eleven plus eight nineteen, nineteen में आप कितना ऐड करोगे कि ट्वेंटी टू आ जाए, तो नाइनटीन में हम थ्री ऐड करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा ट्वेंटी टू। हमने कैरी का टू लगाया। Five plus three, sorry three plus two five six seven eight, eight में हम कितना प्लस करेंगे कि नाइन आ जाए, तो ये हमने वन प्लस कर दिया तो कितना आ गया नाइन। तो आप इस तरह से भी आपका आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये आपका रिसिप्ट और पेमेंट अकाउंट तैयार है। Thank you.